इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ FFmpeg installation on Windows 10 और साथ में ही मैं आपको बताऊंगा कि FFmpeg कमांड को कैसे रन किया जाता है command prompt से। अगर आप बिगिनर्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आइए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो ये हैं स्टेप्स। पहला स्टेप है जिसमें हमें एक FFmpeg का suitable package download करना होगा फॉर Windows 10 के लिए, जो कि 64-bit विंडो मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, और इसके लिए लिंक दिया हुआ है यहाँ पर, और ये सेम लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से इस लिंक को पिक कर सकते हैं। लिंक को कॉपी कीजिए, क्रोम ब्राउज़र ओपन करिए और वहाँ के एड्रेस बार में इसको पेस्ट कर दीजिए। इस तरीके से एड्रेस बार ओपन कीजिए और यहाँ पर कॉपीड लिंक को पेस्ट कर दीजिए। इंटर प्रेस करेंगे। इंटर प्रेस करते ही आप ये ऑफिशियल डाउनलोड पेज है FFmpeg library का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पे तीन वर्जन है, लाइनक्स, विंडोज़ एंड मैक। तो हम फोकस कर रहे हैं विंडोज़ पर, तो यहाँ पे विंडोज़ लिंक जो सेंटर पे है आप उस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करते ही आप देखेंगे दो डाउनलोड लिंक्स जो कि बॉटम में अपीयर हो रहे हैं। ये जो आपकी हेडिंग दिख रही है ना, विंडोज़ EXE files, okay, यहाँ पे दो लिंक दिख रहे हैं। तो इसमें से हमें पहले लिंक पर क्लिक करना है। इस लिंक पर क्लिक करते ही आप एक दूसरी वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और ये भी ट्रस्टेड सोर्स है FFmpeg download करने का। तो इस पेज पर हमें आ, कौन सा पैकेज डाउनलोड करना है वो, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं बॉक्स, इसमें दो फाइल्स हैं जिसमें FFmpeg get essentials dot seven Z है और दूसरा लिंक है FFmpeg get full dot seven Z। तो दोस्तों फर्स्ट वाला जो लिंक है वो हमें यूज़ करना है। बेसिकली इसमें आपके पास सारे फीचर्स हैं, ऑलमोस्ट सारे फीचर्स हैं जो कि आप एक बिगिनर होने के नाते अगर आप सीख रहे हैं FFmpeg तो आप इस पैकेज को यूज़ करते हैं और ये ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, केवल तेईस एम बी, चौबीस एम बी के अराउंड है। और मैंने इस पर क्लिक कर दिया है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं लिंक पे तो आपका जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी और लेफ्ट साइड में आप ब्राउज़र में देख सकते हैं पैकेज डाउनलोड हो रहा है। आ, थोड़ी देर वेट करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेगा आपका। आई उम्मीद करता हूँ आपके नेटवर्क मेरे नेटवर्क से ज़्यादा फास्ट होगा तो ये आपकी डाउनलोडिंग पाँच से छः मिनट के अंदर हो जाएगी कंप्लीट। तो इसका वेट करते हैं, इसको कंप्लीट होने देते हैं। इसके बाद हम इस फाइल को कॉपी करके एक सेपरेट प्लेस पे रखेंगे जहाँ पे हम इसे अनजिप करेंगे। तो थोड़े ही देर में ये डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा। ओके, लगभग कंप्लीट हो चुका है।
तो सबसे पहले मैं डाउनलोड्स डाउनलोड्स फोल्डर में जाऊंगा, वहाँ पे ये हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है। इसको आ, मैं सजेस्ट करता हूँ आप इसको कॉपी करके डी ड्राइव में, ई ड्राइव में, जहाँ भी एक सेफ़ प्लेस आपको लगता है जहाँ आप अपने सॉफ्टवेयर्स रखते हैं वहाँ पे इसको रख लीजिए। जैसा कि मैं अभी इस फोल्डर में रखता हूँ, यहाँ पर मेरे सारे software packages, Eclipse, J D K, Apache Maven, सब कुछ यहीं रखा हुआ है, तो मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ। और अब हम इस सेवन जेड फाइल को एक्सट्रैक्ट करेंगे with the help of this seven zip utility software जो कि इंस्टॉल्ड है। अगर आपके सिस्टम पे नहीं है तो आप इसको नेट से डाउनलोड कर सकते हैं। एक्सट्रैक्ट करते ही आपको एक फोल्डर मिल जाएगा इस तरीके का, और जब आप इस फोल्डर के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पे कई फाइल्स मिलेंगी, बिन फोल्डर मिलेगा। तो सबसे पहले मैं ये सजेस्ट करता हूँ कि अगर फोल्डर का नेम बहुत ही लेंदी है तो उसको आप शॉर्ट कर लीजिए, because path setup के टाइम पे थोड़ा इजी हो जाता है। तो मैंने इस फोल्डर को रीनेम कर दिया है और that package जो मैंने अभी कॉपी पेस्ट किया था उसको डिलीट कर दिया, अब उसका यूज़ नहीं है। आप इस पैकेज इस फोल्डर के अंदर आप जब जाएंगे बिन फोल्डर के अंदर, तो यहाँ पे आपको तीन फाइल दिखेंगी। इम्पॉर्टेंट वाली फाइल जो है वो है ffmpeg.exe। इसी का ही यूज़ करके आप कोई भी कमांड command prompt के थ्रू रन कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों हमने देखा फर्स्ट स्टेप में हमारी डाउनलोडिंग हो चुकी है और हमने फोल्डर को एक्सट्रैक्ट कर लिया है। अब स्टेप टू पर चलते हैं। स्टेप टू में जो इम्पोर्टेंट काम हमें करना है उसमें Environment variable का सेटअप करना है हमें। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आइए देखते हैं। क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करते ही आपको ये सेटिंग्स विंडो ओपन होगी। राइट साइड में देखिए यहाँ पर एक लिंक है एडवांस्ड सिस्टम सेटिंग्स, ये ब्लू लिंक है, इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको सिस्टम प्रॉपर्टीज़ का ये छोटा सा विंडो देखने को मिलेगा और इसके अंदर बॉटम में यहाँ पे एक Environment variable बटन है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको एक विंडो और ओपन होगी Environment वेरिएबल्स, जिसमें दो पार्ट हैं, यूज़र वेरिएबल्स और सिस्टम वेरिएबल्स। हमें जो काम करना है वो सिस्टम वेरिएबल्स के अंदर करना है। यहाँ पे आपको खोजना है पाथ वेरिएबल। आप सर्च करिए, स्क्रॉल डाउन करके देखिए पाथ वेरिएबल है या नहीं। Most of the systems have path variable, तो आपको इस पाथ वेरिएबल को सेलेक्ट करके इस एडिट बटन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ये वेरिएबल लिस्टिंग यहाँ दिखेगी और यहाँ पर हमें अपना FFmpeg का जो पाथ है वो सेट करना होता है। इसके लिए आपको राइट साइड में बटन दिया गया है न्यू, उसको हम यूज़ करेंगे। और पाथ हमें कहाँ से मिलेगा? जैसा कि आपने देखा था कि पहले हमने जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कर था और एक फोल्डर बन गया था। उस फोल्डर के अंदर हमारे पास बिन फोल्डर था जिसमें ये तीन फाइल थी, जिसके अंदर ffmpeg.exe थी। तो यहाँ पे एड्रेस बार में जाकर आप इस पाथ को कॉपी करेंगे। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे तीन फाइल हैं, बिन तक का पाथ है जो कि मैंने कॉपी कर लिया है। आपको भी ऐसा ही करना है और यहाँ पर आना है वापस न्यू बटन पे क्लिक करना है, जिससे आपकी एक न्यू एंट्री बनेगी। यहाँ पे कर्सर ब्लिंक करने लगेगा, तो आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है जो पाथ हमने कॉपी किया था। अब देखिए यहाँ पे एंट्री मेंटेन हो चुकी है। फाइनली आपको ओके कर देना है, जैसे एंट्री सेव हो जाएगी। बट यहाँ पे मैं एक स्टेप एडिशनल कर रहा हूँ बिकॉज मैंने पहले FFmpeg setup किया था जिसका पाथ वहाँ पहले से पड़ा है, उस एंट्री को मैं डिलीट करूँगा, अदरवाइज दो पाथ हो जाएंगे जिससे कि प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैंने पुराने वाले को डिलीट कर दिया है, नए वाले को रहने दिया है। अब सारी विंडोज़ को क्लोज कर दीजिए, ओके बटन प्रेस करते जाइए, इसको भी ओके करके क्लोज कर दीजिए and this is the final window, ये भी क्लोज मैंने कर दिया है। अब हम स्टेप थ्री पर आ चुके हैं। स्टेप थ्री पे हमें चेक करना है हमारा जो FFmpeg का इंस्टॉलेशन है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। इसके बाद हम एक टेस्ट रन करेंगे जिसमें हम देखेंगे एक वीडियो का फॉर्मेट चेंज करना है, जैसे कि एम पी फोर फॉर्मेट की हम एक सैम्पल फाइल लेंगे जिसको हम कन्वर्ट करेंगे .avi में। तो ये दो टास्क हम यहाँ करने वाले हैं। वापस चलते हैं, एक फोल्डर मैंने बनाया हुआ है डेस्कटॉप पे जिसके अंदर मैंने एक सैम्पल फाइल रखी है sample.mp4। इसको ही मैं यूज़ करने वाला हूँ अपनी कमांड में। दिखाता हूँ मैं आपको कैसे करना है। तो ये है simple command ffmpeg hyphen i input file then output file name. तो ये एक सैम्पल कमांड है जो हम रन करने वाले हैं टेस्ट रन के लिए। तो अब आपको क्या करना है, जिस फोल्डर के अंदर आपने इनपुट फाइल रखी है उसको ओपन कर लीजिए, उसके अंदर जाइए और यहाँ पे एड्रेस बार पे क्लिक करिए। एड्रेस बार पे क्लिक करते ही आपको पाथ दिखेगा। ओके, आप इस पाथ पे आपको इरेज करके cmd टाइप करना है। आप जैसे ही cmd टाइप करेंगे command prompt ओपन हो जाएगा और ये जो कर्सर ब्लिंक करेगा आपको वो उसी फोल्डर के अंदर ब्लिंक करेगा। तो आपको cd करके उस पाथ तक पहुंचने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ही उस फोल्डर के अंदर हैं इस समय। अब हमें क्या करना है, अब हम मैंने जो आपको ये कमांड दिखाई थी कन्वर्जन कमांड FFmpeg, वो हम यूज़ करेंगे। इससे पहले हम एक ट्रायल रन करते हैं, चेक करते हैं कि FFmpeg है या नहीं। Simple ffmpeg space hyphen v type करके प्रेस इंटर करिए और आपको ये इन्फॉर्मेशन दिखेगी। इससे आपको पता लग जाएगा कि हाँ ये FFmpeg इंस्टॉल हो चुका है। अगर आपको कोई और मैसेज दिखता है FFmpeg not found, इसका मतलब है सेटअप में कुछ प्रॉब्लम थी, लेकिन यहाँ पर हमारा सेटअप हो चुका है। अब हम इस कमांड को रन करके एक ट्रायल रन करेंगे। तो कमांड मैंने कॉपी कर ली है और मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। तो मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे हमारी इनपुट फाइल जो है वो sample.mp4 है और इस वक्त हम उसी फोल्डर के अंदर हैं और मैंने इंटर प्रेस कर दिया है, एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो चुका है और आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग यहाँ पे चल रही है, कन्वर्जन प्रोसेस इन प्रोग्रेस। अब ये कितना टाइम लेता है ये मैं आपको एग्जैक्टली नहीं बता सकता क्योंकि डिपेंड ऑन फाइल साइज। और यहाँ पे हमने कोई एडिशनल फिल्टर यूज़ नहीं किया है, default FFmpeg command use की है और इसके अंदर डिफ़ॉल्ट फिल्टर जो अप्लाई होते हैं उसका यूज़ किया है। सिंपल इनपुट फाइल दी and converting this to output dot A V I format. तो दोस्तों यहाँ पे हमने देखा कि हमारा FFmpeg successfully install हो चुका है और सक्सेसफुली अब वर्क कर रहा है। आई होप अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगर आप और जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं FFmpeg के बारे में तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बहुत जल्द मैं FFmpeg पर और भी वीडियोस लेकर आने वाला हूँ। और दोस्तों साथ में और भी कई टेक्निकल प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन हम इस चैनल पर जल्द ही लेकर आने वाले हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.